सैली, सोच, सीप, र सिर्जिना को एता हेरो एतेई मेरो नजर मा राम प्यारा छन उता हेरो उतेई मेरा नजर मा राम प्यारा छन एता हेरो एतेई मेरा नजर मा राम प्यारा छन एता हेरो एतेई मेरो नजर मा राम प्यारा छन उता हेरो उतेई मेरा नजर मा राम प्यारा छन त्रिलोक चौधै भुवन महा प्रभु व्यापक जहां तहां कहा सम्मन भनू यहां सबई मा राम प्याराचन जता हेरे उते मेरा नजर मा राम प्याराचन रसीलो राम को नाउ भजन तिनको संदै गाउं दरस्मो अर्बखत पाउ दयालू राम प्याराचन कहा सम्मन भनू यहां सबई मा राम प्याराचन यता हेरे उते मेरा नजर मा राम प्याराचन पियारा भई हरी मेरा सबई मन्मा रःचन यता हेरे उते मेरा नजर मा राम प्याराचन मत्याराम भट्टको यही गजल भाठा आजको सैलीको शुरूआत गरेको सुमयले सोच शीप र सिरजना को कारेक्रम हो सयली तपाईलाई स्वागत गर्षू आयते बार विहान नौ बजे को कांति पर समाचार पसी तपाईली दस बजे सम्म यो कारेक्रम सुन्दे आईरन भाय को सा सयली विशुद्ध, सिरजना, सोच र विचार को कारेक्रम आज हामिले युबा कभी मतिराम भट्ट को जन्मस्मृति दिवस मनाओ देशाओं संगसंगे भाद्र कुशी आउसी बा दिवस आज बाबु को मुखेरने दिन पनी हो आफुलाई कर्म दिने, जन्माओने, औरकाओने और बाटो देखाओने बा, पिता, बाउ, भूबा, जुन्सुके अफडबाट सम्भधन करे पनी हमरो जीवन का मार्गदर्शक बाबाको मुखेरने दिन आज को दिन आज को दिन मा, ब आजर कुशी आउसी को दिन मा, रैडियो सुन्ने, संपुन स्रोथा मा, बादि वस को कुश्य आउसी को हर दिक मंगल मैं सुबकामना मा बेक्त गर्षू मतिराम भट्ट का गजल बाट मैं ले आज़को कारेकरम को शुरूआद गरेको शूँ आज़ मोती जयनती 18-1966 मां मतिराम भट्ट को जन्मा भाय को थियो रो 18-1922 मां मतिराम भट्ट द्यावसानून भाय मतिराम भट्ट को बारे मां हमिले चर्षा परी चर्षा पंदा पनी मतिराम का सिर्जना के थी मतिराम ले नेपाली साहित्ते मां के योगदान दिये बानुभक्त लाइचिनाऊने मातरे भईना गजल पहिलो पटक लेखे रा नेपाली साइत्यामा ठूलो गुन लगाऊने बेक्तित्तो पनी मतिराम बट्टाने हुन यू पनी तप हैले समझानू परने कुरा हो आमी मतिराम बट्टाको रेकर्ड भायको पहिलो गजल प्रस्तुत गर्ना सके नमाय मिले जुन महिले अगी बाचन गरे त्यो नहीं येता हेरे येते मेरो नजर मा राम प्यार आजन सेत्राम स्रेश्टले आपने संगीत मा रेकर्ड गरे पसी नेपाली सांगेते क्छेत्रको शुरू आत भायको थियो विक्रम संबत 1962 बाट तर महिले त्यो गीत आज राखना सकी ना अब शुरू आत गर्शुमा मुद्रियाम बट्टाको चा एवटा गजल भक्तराजा आचारे को सोर संगीत मा चा एती सम्मा प्रिती गरी-गरी नएता भाए नहुता भाए फेरिफने आलाइस्वा आगच्छ साइली मा रेडियो खांती पूर रेडियो लास्टा को सुन्दे उनुन्छा देश्वित्र आनी संचार भरी बाट भूपेंद्र सुतमाईको साथ मा आजो को साइली मा मैले मोती जायनती विशेस बाबु को मुखेरने दिन को विशेस च मुत्रियाम भटका केही घजल को बाचन पनी रहने जा अगी मैले यती सम्म प्रिती गरी गरी न एता भएं न उता भएं न त मन लियें न दिदियें न एता भएं न उता भएं शुनाएं वक्तराज आचारे को सोरसंगीत मा न त होस बास की राखियो न त फुलक रस चाकि मैं लेगा को थी है अब प्रियदर्शिका नाटिका कोयोटा गजल चुनाओ चुमतापाई लाई कहां जन्म पाएं कहां आज पाएं दुखी मां मपईला भनी चाल पाएं हरे कर्म मेरू पनी के रहे चब विधाता ममाती बिराने भहे चब इजस्ता अराई मबस्ने उसोरी इनेको उंकुम्मा छुएले कसोरी विवेक छाईना कत्ती पनी दैवलाई न मेरे दोसके भनु एसलाई कहां जन्म पाएं कहां आज पाएं दुखी मां पईला भनी चाल पाएं मतिराम भट्ट का बारे मां मिले सर्षा परी सर्षा गर्षमा आजको गारेकर मां पक्के पनी मतिराम भट्ट का सिर्जना मतिराम भट्टले बानु बक्तलाई नेपाली साहित्ते मां चिनायको प्रसंग इधेरे कुराचन मतिराम भट्टका बारे मां आज देश परीने मती जाइनती मनाय देईशा, बाबु को मुखेने दिन पनी संग संगेईशा, मतीराम भट्टा का सिर्जना, मतीराम भट्टा ले नेपाली साहिते में दियेको योगदान, लगायत का प्रसंगला जोर देई, आज बीवीत कारेकर मुनेशन. मा अब अरकु गजल तपेर माज प्रस्तुत गर्शू, सकती बल्लबले मदीराम भट्टा का केही गजल ले संगेद भरेरा आपनो सोर मा गाउनो भायकोशा, निकेई बर्षा पहले उआले रेकाड गरनो भायके उठा गजल सुनाओचू, इसाने उमेर देखी मन हरना लागे इरा सुन्दरीले जुलूम गरना लागे। अब सुनाओचू मा तेसपसी फेरिया। नेपाली साहित्यको माध्यमिक कालको योटा यूग का समय का प्रवर्तक का रूपमा मुधिराम भट्टालाई लिने गरिणचू. नेपाली भासा साहित्य मा GZAL NAYA र नवलो विधा भित्रय नेपाली साहित्या कासलाई फराकिलो बनाउने अस्तिको रूप मा मतिराम भड्डा ला चिन्ने करिण चलुँआ दायराम भट्ट र रिपु मर्दिनी देवी भट्ट का सुपत्र को रूप मा दुस्रो संतान को रूप मा बिक्रम संबत 19-30 साल भधाव कुश्याउसी का दिन काठ्मटों को भोशी को डोल मा मुधिराम भट्ट को जन्म भायको थियो 6 वर्ष को मेर मा नहीं उच्च शिठ्या आसिल गर्नका निम्ती मतिराम भट्ट बनारस पुग्न भएको थियो भारत को बनारस मा रहादा हिंदी उर्दु लगायत का बीविन्न भासा को अध्यन संक्संके साहित्ते को पनी मतिराम भट्टले अध्यन गर्न भट्ट वनहार उजस्वी रद तपस्वी व्यक्तित्तो थियो मतिराम भट्ट को राष्ट प्रती को बफादारी तापनी बड़ गजब को थियो सोदेशी खानू, सोदेशी लाउनू, सोदेशी बिभार गरनू, सोदेशी बोलनू परदस बने मतिराम भट्ट को सपना थियो कलकत्ता पुगे का थिये रहा कलकत्ता बाट मतिरां बट्टले मास्टर डिक्री संभा को अध्यन गरे का थिये निपाली संस्कृत उर्दू लगायत का अन्य भासा को पनी मतिरां बट्टलाई ग्यान थियो मत्रियां बट्टले नहीं 1948 मां कभी भानुबक्त आचारे को जीवन चरित्र लाई नेपाली साहित्ते को छेत्रमा समर पण गरेका थिये तियो समाल चना को स्री गणश्तियो शुरूआ थियो भानुबक्त लाई इस्थापित गरना का निम्ती मत्रियां बट्टले ठूलो संगर्श गरेका थिये भानुबक्त लाई आफना सपनार विपना ठान्ने गरते मत्रियां बट्टले नेपाली साहित्तेलाई रात रात उन्नती को सिखरम पुरेवन करें थी मतिरामबट्टले भानुवक्त आचारे जस्ता असाधरन बेक्तित्तो का लेखेर राखिये का कृतियरुलाई प्रकाशन करने शुरुआत गरेका थी दर्वार आिशकूल मां पुर्ड खेरे मतिरामबट्ट का सहपाथी थी चंद्रसमसेर। देश को विकास के लागी मतिरामबट्ट छिंतित्ती। तway मतिरामबट्ट बड़ाई मां तेजीला थी दर्वार आिशकूल को कोक्ष्या 10 मां अध्येन गरे का वेला 1848 मा बेलायद बाट नेपाल ब्रहमाड मा आये का लर्ड रोबर्ट प्रोधानमंत्री चंद्र समसेर संग दर्वार आइस्कुल को निरिच्छल मा गाये का थिए प्रथम जीवनी लेखक, समालोचक, अन्वेशक, पत्रकार, मुद्रना लएका संस्थापक, संगठन करता, पुस्ताका लएका रूप मा मुद्राम भट्ट ले काम करे का थिए मुद्राम भट्ट कभी हुन, गीतकार हुन, गजलकार हुन, मुद्राम भट्ट ले कही नाटक निर्देशन पनी गरे का थिए, नाटक रचना पनी गरे का थिए, आपनो काल खंड मा गजल लाई मा गाउने रामर गाहिक पनी थिए, मुद्राम भट्ट कॉते ९ूगल दोहरी र जुहारी तर रात भरी स्लोप माँ जुहारी खेलेगो, उनलाए अनुभप थी योु। झाली भासब्ट को विश्यस ग्यान रूचि छुछ। मोतिराम बट्त मा थियो। मोतिराम बट्त ले भानुबक्त को ज्यान गुन गाउन थाले पसी। मात्रह नेपाली भासा को विकास को क्रम को शुरुआत वएक हो। श्रिंगार बादी कभी को रूप मा साहित्यकार को रूप मा हमिले मतिराम भट्टला चिन्ने गर्शों मिलन्सार बानी ब्यहोरा संग्संगे श्रिंगार रास मा आपना सिरे जना अगी पनी माल गजल सुनाएं इसाने उमेर देकी मन हरना लागे इने इस्वंदरीले जलूम गरना लागे मतिराम भट्टला आए हमिले जुन रूप मा जसरी समझे पनी नेपाली भषा साइत्यको श्री ब्रिद्धी का प्रवर्थक को रूप मा समझेनो उचीत हों छा तेस कारण आज आ हमिले मतिराम भट्टला आए समझे रहाएका अचा हूं मतिराम बट्ट जस्ता साधक तपस भी र भासा से भी कोई ले जरूरी भईचक एको शाओ देको समय मा इनकी आमरो भासामा छेई करण आय रहेको सदिनानो दिन मतिराम बट्ट लाई ससम्मान समझिन चों आमे आज को दिन मा र मतिराम भट्ट केई रचनामा फेरी महिले अरके ओटा गजल तभेमा अज प्रस्तुत गर्षु एसमा सक्ति बल्लब को सोर रसंगी छा पईलो भने बिन्ती करें सहीली मा छो हमी सोच सीप्र सिर्जनाको कारिक्रम हो आज बादर 23 कुशी आउसी को दिन बावु को मुखेरने दिन मोति जयनती मतिराम भट्ट का बारे मा मैले सामानने सर्चापनी गरे नेपाली भासा साइते का प्रवर्तक को रूप मा हमीले मतिराम भट्टलाई चिन्यों भने मतिराम भट्ट प्रती ठुलो सम्मानोंच गजल विदाह का प्रवर्तक संसंगे बानुभक्त लाई नेपाली जनमानस मा चिनाउने बेक्तित्तो बानुभक्त का कृतिको प्रकाशक मदिराम बट्टलाई ससम्मान आजगी दिन महामिले सम्झीन छों रा कारेक्रम को अंतिम चलाल मांचो बादर कुशियाउसी बाभुको मुखेरन दिन आजग आपूलाई जनमादीने घुर्काउने बडाउने आपूनो लक्सेमा पुर्याउने आठ बहरोसा दिने उटा बाटो जस्तो खुल्ला उधार बेक्तित्तो उन बाह बालाई सम्मान आज्को औो कारेक्रम मां मेरा बा तपउयका बाः सब ही का बाहरोन लाई सम्मान छो र बालाई सम्मान गर दे कवेद्रे निरासर्माले गतवर्शेयोटा कभी तारे कर गराइन जस्मा संचार कर्मी, सभीनाकार की का आवाज संगसंगेय अरीलम सॉर्ण संगीत छो मेरा बाह त्यो कविता गायन को प्रस्तुतिको रूप मा आज़को यो कारेकर मा मा प्रस्तुत गर दै आज़को सैली बाट छुट्टिन चो बिट मार्शो रविला धन्य बाद तबाई सवेला धन्य बाद फेरी पनी भादर कुशिया उसी पिता को मुखेरने दिन को का मना